नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। आप सभी छात्रों को पता है जो पहली merit list में जिन छात्रों के नाम आए हैं वो अपना एडमिशन 5 अक्टूबर तक अंतिम तिथि है, उससे पहले पहले अपना एडमिशन ले लें, नहीं तो आपका जो एडमिशन है वो स्वतः निरस्त हो जाएगा और आगे आने वाली जितनी भी काउंसलिंग में उनमें से आपका नाम हटा दिया जाएगा। ये जानकारी आप सभी को होगी। यदि आपको नहीं है तो यही जो रूल है कि आप पाँच तारीख अंतिम तिथि है, उससे पहले एडमिशन ले लें। अगर आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे तो second third of merit list के लिए आपका नाम ऑलरेडी हट जाएगा, आपका सॉफ्टवेयर वो नाम लेगा ही नहीं। तो आप पाँच तारीख से पहले अपना एडमिशन ले लीजिए। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न और आ रहा होगा कि पाँच तारीख में दो दिन तो ऐसे हैं, 2 अक्टूबर और 4 अक्टूबर जिनकी छुट्टी है। 4 अक्टूबर को संडे है, 2 अक्टूबर को गांधी जयंती, इनकी छुट्टी है। तो इतना कम समय है, हम कैसे अपना एडमिशन लेंगे? तो उसी के संबंध में परिषद से एक लेटर जारी किया गया है, उसमें आपको बताया गया है कि जो 2 अक्टूबर है और जो 4 अक्टूबर है उनमें कॉलेज खुले रहेंगे या नहीं खुले रहेंगे। तो चलिए मैं आपको जो लेटर परिषद से आया है उसको मैं आपको दिखा देता हूँ और वो ऑथेंटिक जानकारी है आपके लिए। तो देखिए, एक लेटर आप देख सकते हैं, ये संयुक्त निदेशक राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद uttar pradesh Aliganj Lucknow का, के द्वारा ये लेटर भेजा गया है। किसको भेजा गया है? समस्त संयुक्त निदेशक जेडी को भेजा गया है और समस्त राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान के प्रधानाचार्य को भेजा गया है। ऐसे ही प्रधानाचार्य जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनको भेजा गया है। मतलब प्राइवेट कॉलेज के प्रधानाचार्य और राजकीय कॉलेज के प्रधानाचार्य और जेडी को, इन तीनों को ये लेटर भेजा गया है। इस लेटर में क्या बताया गया है? इसमें ये लिखा गया है, अवकाश के दिनों में भी प्रवेश प्रक्रिया चालू रखे जाने के संबंध में, मतलब जो अवकाश है, 4 तारीख का अवकाश है और 2 अक्टूबर का अवकाश है, उनमें भी प्रवेश प्रक्रिया बिल्कुल सुचारू रूप से चलती रहेगी। 2 तारीख की छुट्टी है फिर भी ITI college खुला रहेगा। यदि आपको एडमिशन लेना है तो जाके 2 तारीख को भी एडमिशन ले सकते हैं और संडे को भी, 4 तारीख को भी प्रवेश प्रक्रिया पूर्णतः चालू रहेगी। आप जाइए, संस्थान खुला रहेगा, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो, दोनों में प्रवेश सुचारू रूप से चलेगा। तो आप छुट्टी वाले दिन भी अपना एडमिशन करा सकते हैं। तो यही जानकारी मुझे आपको देनी थी, क्योंकि ये अपडेट एक आया है और जैसे भी आगे अपडेट आते रहेंगे, आपको पता ही है कि हम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए हैं, मैं वहाँ पर टीचर हूँ, मैं पढ़ाता हूँ। तो जो भी इंफॉर्मेशन मेरे पास आती है मैं वो उसे आपको सर्कुलेट करता हूँ। ये जितनी भी इंफॉर्मेशन है ये वैलिड इन्फॉर्मेशन है। तो आप छुट्टी वाले दिन 2 अक्टूबर और 4 अक्टूबर को जाके भी अपने एडमिशन करा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मुझे आपको इतनी ही इन्फॉर्मेशन देनी थी। आगे भी हम आपके लिए महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन लाते रहेंगे। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।